फ्रांस में चुनाव के बाद हिंसा भड़क उटी है कैसे प्रदर्शन कारी और पुलिस के बीच वहाँ पर जड़प हुई है एक रिपोर्ट के जरी आपको दिखाते हैं सडकों पर आगजनी गुसे से भड़की होई पप्ले भीड को कंट्रोल करने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़ती पुलिस ये हाल है दुनिया के खुबसूरत देशों में से एक फ्रांस का और इन तस्वीरों के तीछे है वहाँ की राजनितिक हाला जो वहाँ हुए चुनाव के बाद अचानक बदल गए हैं फ्रांस में पबलिक कितने गुस्से में है कि सडकों पर उतर कर नारे बाजी करने लगी लोगों ने हंगामा किया सडकों पर हर तरफ आगजनी होने लगे देखते ही देखते हजारों लोगों की भीड सडक पर उतर आए चुनाव नतीजों के बाद कुछी देर में फ्रांस की सर्फों पर हर तरफ सिर्फ शोर ही शोर था धुआ ही धुआ था आखिर योकरेन के युद्ध और घाजा में चल रही बंबारी और हजारों लोगों की मौत के बीच फ्रांस में क्या हुआ फ्रांस क्यूं जलने लगा फ्रांस जो यूरोपियन यूनियन का एक बड़ा देश है वहाँ इस वक्त जबरदस्त राजनेती खल चल हो रही है ग्रेटन की सत्ता बदलने के बाद जनता ने फ्रांस में भी तखता पलट कर दिया है फ्रांस में रविवार को हुए आम चुनाओं में राश्रपती एमानुवल मैक्रों की पार्टी हार गई चुनावी आंखणों के मताबिक कुल 577 सीटों पर मतदान हुआ इन में से बामपन्थी न्यू पॉपलर फ्रंट गडबंधन को 182 सीटे मिली दूसरे नंबर पर एमानुवल मैक्रों की रेनेसा पार्टी रही रेनेसा सिर्फ 163 सीटे ही जीत पाई जबकि दक्षट पंथी नैशनल रैली गडबंधन को 143 सीटे मिली है तीनों बड़े दलों में से किसी को भी बहुमत हासिल नहीं हुआ है फ्रांस में बहुमत के लिए 289 सीटे जीतना जरूरी है किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है तो ऐसे में फ्रांस में गडबंधन सरकार के अलाबाग कोई रास्ता नहीं है नतीजे जैसे ही आए फ्रांस में हिंसा फड़क उठी फ्रांस के इस्थानिय मीडिया के मुताबिक वामपंथी गडबंधन को ज्यादा सीटे मिलनी के वज़े से राजधानी पैरिस समेथ पूरे देश में हिंसा फड़क गई नतीजे आने के बाग प्रदर्शनकारी सड़कों पर उतर आये और हिंसा शुरू करती कई वीडियो में प्रदर्शनकारीों को सड़कों पर आग लगाते और उपद्रव करते हुए देखा गया हिंसा को देखते हुए देश भर में पुलिस को तैनात कर दिया गया फॉक्स न्यूस की रिपोर्ट बताती है कि हालात गंभीर है प्रदर्शनकारी हिंसा करने जड़कों के बीच कई जगए पर पुलिस ने आसू गयस का इस्तिमाल किया है फ्रांस के प्रधान मंत्री ने दिया इस्तीफा शुनाओ के नतीजे आने के बाद हार की जिम्मेदारी लेते हुए प्रधान मंत्री गैब्रियल अट्टल ने इस्तीफे की बेश कश की लेकिन ग्रैबियल अट्टल तब तक प्रधान मंत्री बने रहेंगे जब तक कोई और फ्रांस का पीम नहीं बन जाता ग्रैबियल अटल ने कहा कि हमारे पास बाउमत नहीं है आखिर ये सब क्यों हुआ अब वो सुने फ्रांस की मीडिया के मुताबिक फ्रांस की दक्षन पंथी पार्टी नैशनल रैली यानी एनार के लोग सड़क पर आ गए और प्रदर्शन करने लगे इस दोरान पोलिस ने सेंट्रल पैरिस में लोगों पर आंसू गैस के गोले दा गे जिसमें कई लोग खायल है दरसल जब 30 जून को देश में आम चोनाओ होए थे तो दक्षन पंथी पार्टी नैशनल रैली एनार को सबसे ज़ादा 35.15 प्रतिशत वोट मिले जिसके बाद अनुमान था कि पार्टी को 230 से 280 सीटें मिल सकती है लेकिन जब नतीजे आये तो ठीक इसका उल्टा हो गया अब एक बार फिर देखिए कि किस पार्टी को कितनी सीट मिली है फ्रांस के ग्रे मंत्राले ने सोमवार को जो आंकड़े जारी किये हैं उसके मुताबिक कुल 577 सीटों में से NFP यानि वामबंथी न्यू पॉपलर फ्रंट गडबंधन को 182 सीटें मिली जबकि दूसरे नंबर पर मैक्रों की पार्टी रेनेसा पार्टी रही रेनेसा को 163 सीटें मिली दक्षिन पंथी नाशनल रैली एनार गडबंधन को 143 सीटें ही मिली जिसको कुल 35.15 प्रतिशत गोट मिले थे नाशनल एसेंबली में बहुमत के लिए किसी भी पार्टी को 289 सीटें जीतना जरूरी है ऐसे में अब किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है वाम पंथी कडबंधन में सबसे बड़े समों का नेत्रे तो जीन लियोक मेलेंचन कर रहे हैं